Hello and welcome again. So हम लोग बात करने वाले हैं प्योर इंडक्टिव सर्किट के बारे में कि प्योर इंडक्टिव सर्किट क्या होता है। तो बेसिकली सबसे पहले तो आपको ये जान लेना है कि इंडक्टर क्या होते हैं। जैसे अगर हमारे पास एक नॉर्मल वायर है, ए सिरा ए है, एक सिरा बी है। अब हम क्या करते हैं कि मान लीजिए कि सपोज़ हमारे पास इस तरह से एक कोर है, जस्ट फॉर एग्जांपल, जैसे सपोज ये ग्लास है, सिलेंड्रिकल ग्लास है, आयरन कोर है, और हम इसके ऊपर कोई तार जो है वो इस तरह से लपेट रहे हैं। हमने इस तरह से तार इसके ऊपर लपेट दिया, तो तार और फिर अब आयरन कोर तो चाहे इसके अंदर रखें या कोर रखें, चाहे इसको हटा लें, तो आपको क्या मिलेगा, अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो आपका जो ये वायर है ये कुछ इस तरह का बन जाएगा, इस तरह का एक हेलिकल शेप का, इस तरह से एक हेलिकल शेप का आपका ये वायर बन जाएगा। ये सिरा ए है, ये बी है, और आपने बीच का तार जो स्ट्रेट था उसको इस तरह से मिला दिया, इस तरह से लपेट दिया। So this is this is the example of the pure inductive circuit. Pure inductive circuit का एक ही एग्जाम्पल है। तो अगर हम इसकी परिभाषा के बारे में बात करें तो a coil with और without iron core with negligible resistance is an inductive circuit. हम मतलब इंडक्टर कह सकते हैं या उसी को एज सर्किट का एलिमेंट कह सकते हैं, इंडक्टिव सर्किट कंपोनेंट कह सकते हैं। आयरन कोर हो भी सकता है, इसके बीच में मान लो आयरन कोर है, चाहे तो नहीं है। प्रैक्टिकली क्या होता है कि कॉइल जो होती है उनके पास हमेशा कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होता है, बट हम थ्योरी कर रहे हैं तो हम कहते हैं कि सपोज का नहीं है रेजिस्टेंस। कुछ एग्जाम्पल के तौर पर आप एक नाम सुनेंगे जैसे चोक कॉइल। तो a choke coil is a coil of thick copper wire, copper की एक मोटी वायर की होती है जिसको कि लपेटा जाता है कि laminated iron core has a very small resistance. Iron core laminated होता है, पोर्सिलिन की उसके ऊपर कोटिंग होती है, ऐसा कोटिंग होती है, देन उसके ऊपर हम कॉपर वायर को उसके ऊपर वुंड कर देते हैं, लपेट देते हैं, then we get a choke coil. So so अब होता क्या है कि a coil is subjected to induction effect यानी self induction when the alternating voltage is applied across the inductor and due to self inductance an EMF developed within the coil that opposes the applied voltage. Okay, let me let me explain this thing. ये हमारी ट्वेल्थ की नॉलेज से आ, आ रहा है ये बात, जो कह रहा है कि जैसे अगर आपके पास इस तरह से इंडक्टर है, आपके पास एक कॉइल है, इस तरह की कॉइल है, आप उसके अंदर जब करंट फ्लो कराते हो तो फैराडे का लॉ है कि सेल्फ इंडक्शन, यहाँ पर एक और करंट इस कॉइल के अंदर डेवलप होगी जो इस बाहर से बहने वाले करंट का अपोज करेगी। इस घटना को हम सेल्फ इंडक्टेंस इंडक्शन कहते हैं। तो पहले आपने एक करंट फ्लो कराई, कॉइल के अंदर से जब वो करंट फ्लो कर रही थी तो उसके चारों तरफ एक मैग्नेटिक फील्ड डेवलप हुई। इस मैग्नेटिक फ्लक्स के डेवलप होने से सर्किट के अंदर एक और करंट जनरेट हुई। जो अंदर करंट जनरेट हुई उसका काम कैसा था, उसकी डायरेक्शन ऐसी थी कि जो बाहर वाले करंट को अपोज करे।
तो हम देखते हैं कि कॉइल के अंदर इस तरह का एक इंटरनल मैकेनिज्म होता है जो कि बाहर वाले इफेक्ट को कैंसिल करने के लिए, न्यूट्रलाइज करने के लिए या उसको अपोज करने के लिए बनता है। तो वही चीज़ यहाँ पे लिखा है कि अगर हम एक अब हम अल्टरनेटिंग वोल्टेज यहाँ पर अप्लाई कर रहे हैं, हमने बाहर से अल्टरनेटिंग वोल्टेज अप्लाइड किया, तो एक सेल्फ इंडक्शन की वजह से एक ईएमएफ डेवलप होता है कॉइल के अंदर जो कि अप्लाइड वोल्टेज का अपोज करता है। ओके गुड। सो अब क्या हुआ, so if the resistance is if the resistance is assumed to be zero, again ये एक आइडियल सी कंडीशन है, but at every instant applied voltage has to balance this self induced effect. तो हम कह रहे हैं कि हमने अपने कॉइल का रेजिस्टेंस तो नहीं के बराबर मान रखा है, तो यानी करंट जो है वो उसका कुछ मात्रा इस रेजिस्टेंस के अंदर हीट उसमें नहीं लॉस हो रहा है। हमने ये क्यों, ये क्यों कहा कि रेजिस्टेंस को हम जीरो मान लें, क्योंकि रेजिस्टेंस में जब करंट फ्लो करते हैं जूल इफेक्ट जैसा हीट वगैरह का भी इशू होता है, वहाँ पे एक एनर्जी उसमें भी इन्वॉल्व हो जाती है। लेकिन अगर हम वो ना माने, just for example, just for theoretical consideration, तो हम ये कहते हैं कि हर क्षण जो हमारे बाहर से बहने वाली करंट है उसका क्या काम है, अंदर वाली जो करंट है उसके अपोजिशन को बैलेंस करना। तो इस हिसाब से अब आप फैराडे लॉ के बारे में जानते हो, तो फैराडे लॉ क्या कहता है, by Faraday law of self inductance जो ईएमएफ होता है it is minus of the L time D I by D T. L induce EMF proportional होता है करंट चेंज का, नेगेटिव डायरेक्शन शो कर रही है कि जो नई करंट इंड्यूस हो रही है वो ईएमएफ जो ओरिजिनली अप्लाइड ईएमएफ है उसका विरोध करती है। एल जो होता है इस प्रोपोर्शनलिटी को बैलेंस करने वाला एक पैरामीटर, सो सेल्फ इंडक्टेंस कहते हैं। हमने उस इंडक्टर के, के ऊपर कौन सा वोल्टेज अप्लाई कर रखा है, इस तरह का साइनोसॉइडल वोल्टेज। अब हम क्या करेंगे, हमें करंट चाहिए, तो हमने बताया है आपको कि जो हमारा बाहर से वोल्टेज लगाया है उसका काम क्या है, ये जो इंड्यूस ईएमएफ है इसको बैलेंस करना। तो बाहर से करंट आपकी देखो, यहाँ से अगर इस डायग्राम को आप देखो तो इस डायग्राम में इधर से आपने करंट फ्लो कराया आई, आई एक्सटर्नल आप कह दो, इसके लिए वोल्टेज वी है। उसके बाद एक और करंट डेवलप हुई सर्किट के अंदर आई इंटरनल कह दो, वो ई एल इंड्यूस ईएमएफ की है। तो ये जो वोल्टेज है, ये वोल्टेज जो है, ये वोल्टेज और ये इंड्यूस ईएमएफ और ये वोल्टेज एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं। बैलेंस करने का मतलब क्या है, एक दूसरे के अपोजिट होंगे तभी तो बैलेंस करेंगे, एक ही दिशा में होंगे तो, तो बैलेंस नहीं होता। बैलेंस का मतलब क्या होता है, किधर हो एक किधर हो, तो यानी कि उनके साथ एक माइनस का साइन हम यूज करेंगे। चलो ठीक है, तो V बराबर क्या हो जाएगा, minus of minus E L, E L की वैल्यू ये है, तो V आपने जो किया वो हो गया L D I by D T. अब यहाँ पर डिफरेंशियल है, तो भैया डिफरेंशियल को सॉल्व करने के लिए हमने डी आई कर दिया, V by L D T कर दिया, V की value V max sine omega T by L हो गया, तो आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, V max by L, चूँकि V max तो कांस्टेंट होता है, एल कांस्टेंट है, साइन के साथ इंटीग्रेट किया, अब हम यहाँ पर साइन को इंटीग्रेट करेंगे तो minus cos omega t by omega आएगा, एक ए कांस्टेंट आ गया है। अब ए जो है वो कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन है। यहाँ पर देख रहे हो, यहाँ पर फॉर्मूला है V max by omega L, आपने इस एल को इस ओमेगा को साथ रखा, minus cos omega t plus A. अब हम इनिशियल कंडीशन कहते हैं कि भाई जिस समय कोई वोल्टेज नहीं था, शुरू शुरू में जब कोई वोल्टेज नहीं था तो करंट भी जीरो थी, ऐसी स्थिति में ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, zero. So at initial condition when there was no current no voltage, तो ए जीरो हो गया। तो इसका मतलब है क्या आया, इसका मतलब है कि आई बराबर हो गया, इसी चीज़ को यहाँ पे लिख रहे हैं, आई बराबर क्या हो गया, V max by omega L, और यहाँ पर माइनस कॉस ओमेगा टी को हमने sine omega t minus pi by two कर रखा है। कैसे कर रखा है इसको जरा देखिए। हमारे पास है sine omega t minus pi by two, ये है। क्या ये हम माइनस कॉस ओमेगा टी लिख सकते हैं? कैसे लिख सकते हैं देखिए, इसको लिख सकते हैं sine minus pi by two plus omega t, इसको लिख सकते हैं sine minus pi by two minus omega t, आपने माइनस कॉमन ले लिया, ठीक है। ये हो जाएगा कि sine minus theta minus sine theta होगा, तो ये जाएगा minus sine pi by two minus omega t, यहाँ पाई बाई टू है यानी कि ये हो जाएगा कॉस ओमेगा टी माइनस। तो इस तरह से हमने जहां हमारे पास माइनस कॉस ओमेगा टी था उसकी जगह पर हम sine omega t minus pi by two लिख सकते हैं। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सा रिजल्ट है। अब आप देखें ये जो पूरा फैक्टर है जब ये वन के बराबर हो जाएगा, sine omega t minus pi by two जब वन के बराबर हो जाएगा तो साइन की वैल्यू तो चेंज हो रही थी, अगर ये वन हो गई मैक्सिमम तो आपके पास मैक्सिमम करंट आ जाएगी, तो आपकी जो मैक्सिमम करंट है वो कितना होगा, V max by omega L, कब, जब sine omega t minus pi by two one होता है। तो अगर हम ऐसा लिखना चाह रहे हैं तो हमारे पास जो ये फॉर्मूला है ये कैसे आ जाएगा, I V max by omega L, इस पूरे को लिख दिया है I max, और फिर बाद में है माइनस कॉस ओमेगा टी को लिख दिया है sine omega t minus pi by two, equation number तीन ये आ गया है। अब यहाँ पे देखिए अगर हम कंपैरिजन करें, comparison of equation two and equation three, this shows a very important property of the inductive circuit. क्यों एक इंडक्टिव प्रॉपर्टी की हम क्यों उम्मीद कर रहे हैं, क्योंकि हमने V क्या रखा है, V बराबर maximum sine omega t, I बराबर maximum current sine omega t minus pi by two. अब यहाँ पर देखो पाई बाई टू का डिफरेंस आ गया और साइन के अंदर माइनस पाई बाई टू है, तो माइनस मतलब निगेटिव डायरेक्शन है। तो याद रखो एंगल को नापने का ये जो दिशा होती है ये इसकी पॉजिटिव दिशा होती है, और एंगल के नापने की ये दिशा होती है ये इसकी निगेटिव डायरेक्शन होती है। ये हम एंगल के बारे में एक बेसिक चीज़ से समझ लें जो हम लोग मानते हैं।
तो भाई अब अगर इस चीज़ को हम यहाँ पर देखें तो पहली बात तो आप देखो, आपने एक वोल्ट, एक लाइन ऐसे खींची, ये वी है जो आपने वोल्टेज अप्लाई कर रखा है, इसके अपोजिट में आपने ई एल खींचा है जो कि इंड्यूस ई एम एफ है, बैलेंस कर रहा है, ठीक है। अब जो हमारी करंट है वो क्या है, वो करंट जो है वी से पाई बाई टू निगेटिव है, देखो वी बराबर माइनस पाई बाई टू है, तो ये यहाँ से होगा, तो आपको ये दिशा होगा, ये माइनस मतलब वो यहाँ से इतनी दूर होगी, तो अगर आप आई से एंगल नापोगे तो ये आपका पाई बाई टू होगा। तो करंट लैग है, क्योंकि हम हमेशा इस तरफ चलना शुरू करेंगे, हम लैग और लीड देखेंगे तो हम एंटी क्लॉकवाइज चलेंगे। तो अगर हम कह रहे हैं कि आई पीछे है भाई, pi by two lag minus है, तो इसका मतलब इसे हम कहेंगे लैग, करंट लैग, करंट पीछे है और वोल्टेज क्या है, लीड है। ये तरीका है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में बात करने का। तो अगर हमारे इस पूरे इस, इस पूरे एनालिसिस में अगर हम कह रहे हैं कि करंट और वोल्टेज के बीच में पाई का फेज डिफरेंस है, तो ये दिख रहा है पाई बाई टू का फेज डिफरेंस है। लेकिन माइनस साइन को क्या दिखाओगे, माइनस साइन का मतलब है जहां v अगर एक्स एक्सिस है तो आपका जो आई होगा वो उससे पाई बाई टू पीछे होगा, पाई बाई टू माइनस मतलब पाई बाई टू यहाँ से पीछे होगा। तो जब हम यहाँ से यात्रा शुरू करेंगे तो इसके बाद फिर हम यहाँ पहुँचेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। तो ये अगर शुरुआत है, अगर हम इसे कहें शुरुआत है, तो ये वाला क्या है, ये पीछे का हिस्सा है, और ये वाला क्या है, ये आगे का हिस्सा है, लीड है। तो यहाँ पर वोल्टेज जो है करंट से पाई बाई टू लीड कर रहा है, इंडक्टर के अंदर ये होता है। तो ये हमेशा हम कहेंगे, इस बात को हमेशा हम जोर दे के कहेंगे भाई कि in the pure inductive circuit जहाँ की रेजिस्टेंस जीरो होता है, the current lag behind the voltage by pi by two. अब इस चीज़ को कैसे हम वेव फॉर्म के डायग्राम में दिखाते हैं, जरा ये देख लें। आप देखें, आप कह रहे हो कि करंट लीड, करंट पीछे रह जाती है वोल्टेज से। तो अगर हम यहाँ पर एक्स एक्सिस है जिस पे हमने एंगल बना रखे हैं, ये वाई एक्सिस जो है ये मान लो करंट के लिए या करंट के लिए और वोल्टेज के लिए शो हो रहा है इंस्टेंट वैल्यू के लिए, तो हमने अपने वोल्टेज को जीरो से उठता हुआ माना, ये मैक्सिमम आया, उसके बाद फिर ये जीरो हुआ, फिर ये इसका मिनिमम हुआ और फिर जीरो हुआ, ठीक है। अब अगर आप करंट के लिए बात करोगे तो करंट क्या होगा, जब वोल्टेज जीरो था तो करंट पाई बाई टू था और ये अगेन निगेटिव डायरेक्शन, ये पॉजिटिव डायरेक्शन है आपकी, तो निगेटिव में पाई बाई टू था। तो जब वोल्टेज अपना मैक्सिमम होता है, वी जब मैक्स पहुंचता है तो आपकी करंट जीरो होती है। फिर जब करंट पाई पे पहुंचता है, ये पाई पे पहुंचता है, तो आपकी जो ये, ये वैल्यू है ये कहाँ गया, ये पाई पे, ये पाई पे पहुंचा तो ये आपका इस तरह से आया करंट। फिर उसके बाद जब ये minus minus three pi by two पे निगेटिव पहुंचा तो आपकी करंट यहाँ पर जीरो आई। फिर जब ये अपने जीरो पे पहुंचा तो ये यहाँ पर अपनी पीक पे आई। तो आप देख रहे हो कि इस जगह पर इसके वोल्टेज जो रेड कलर इसका पीक और करंट के पीक में हमेशा 90 डिग्री का एक गैप आ रहा है। और पहले कौन चलना शुरू करता है? वोल्टेज। तो ये ऐसा है, कुछ ऐसा होगा। अगर हम इसको बढ़ाएं तो हम कहेंगे यहाँ पर तो करंट पीछे है, मतलब जीरो शुरू हो, अगर वोल्टेज जीरो शुरू हो रहा है तो करंट बेचारी पीछे शुरू। जैसे कोई रेस है, रेस दौड़ रहे हो आप, आप यहाँ खड़े हो, आप इस जगह पे खड़े हो, आपका दोस्त जो है वो यहाँ पे खड़ा है, यानी आप रेस में आगे दौड़ाए जा रहे हो, आपका दोस्त आपसे पीछे दौड़ाया जा रहा है। तो यहाँ पे देखो वोल्टेज जीरो शुरू हुआ है और जो करंट है वो इतना पाई बाई टू पीछे खड़ा करके फिर उसको दौड़ने का मौका पड़ा। इसकी वजह से क्या होगा, जब आप मैक्सिमम पहुंचे तब करंट जीरो पहुंची, ठीक, करंट का पाई बाई टू यहाँ पे था। और इस तरह से हमेशा आप जब मैक्सिमम पहुंचते हो तो जीरो पहुंचते हो, जब आप जीरो पहुंचते हो तो ये पाई बाई अपने थ्री पाई बाई टू पहुंचता है। तो ये एक फिजिकल, इसका एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन का तरीका है, वेव फॉर्म में कैसे हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और अब हम यहाँ पर एक बात कहते हैं कि इस जगह पर हम एक द इंडक्टिव रिएक्टेंस में भी कैलकुलेटेड बाय द रिलेशन, यहाँ पर रेजिस्टेंस नहीं होता क्योंकि यहाँ वोल्टेज और करंट सेम फेज में तो है नहीं, है ना। यहाँ वोल्टेज और करंट सेम फेज में नहीं है, बल्कि वोल्टेज जो है वो करंट से लीड कर रहा है। तो जहाँ भी सर्किट जहाँ वोल्टेज करंट से सेम फेज में नहीं होते, उनको हम उनके जो अपोजिशन होता है उसको रेजिस्टेंस नहीं कहते, उनके अपोजिशन को हम इंडक्टेंस कहते हैं, है ना, रिएक्टिव इंडक्टेंस कहते हैं या इंडक्टिव रिएक्टेंस कहते हैं, रिएक्टेंस कहते हैं, रिएक्ट मतलब एक तरह से उनका रजिस्ट की जगह पर रिएक्टेंस नाम लिया जाता है। तो I max बराबर वी बाई ओमेगा एल है। हमें मालूम है कि इधर वोल्टेज से नीचे जो भी डिवाइड होता है, जो डिनोमिनेटर होता है वो किसका होता है, डिनोमिनेटर जो होता है बच्चों वो हमेशा रेजिस्टेंस की डायमेंशन का होता है। तो ओमेगा एल क्या है, ओमेगा एल की डायमेंशन रेजिस्टेंस की है। तो एक्सएल बराबर ओमेगा एल, और इसे कहते हैं inductive reactance of the coil, इसको इंडक्टिव रिएक्टेंस कहा जाता है। अब पावर की बात कर लेते हैं, जैसा कि पावर हमने प्योर रजिस्टिव सर्किट में भी कहा था, पावर की बात हम यहाँ पर भी करते हैं। इंस्टेंटेनियस पावर की बात करोगे तो आपने V इंटू आई रखा, V की value V max sine omega T, I की value I sine omega T minus pi by two है। Sine omega T minus pi by two को अगर हम लिखेंगे तो माइनस कॉस ओमेगा टी लिख सकते हैं, ये मैंने पहले डिस्कस कर रखा है आपके साथ, तो यहाँ पर ये वैल्यू हो जाएगी। आपने sine omega T minus cos omega T है, माइनस आगे रख लोगे। और अगर आप एक काम यहाँ पे कर सकते हो, आप यहाँ पे एक काम ये कर सकते हो कि आपने जैसे ये लिखा, जैसे मान लीजिए आपने लिखा है सपोज आपके पास साइन ओमेगा टी है, आपके पास कॉस ओमेगा टी है, आप ऐसा करो दो से डिवाइड कर दो, दो से मल्टीप्लाई कर दो, तो जो टू साइन ओमेगा टी है इसकी वैल्यू लिख सकते हो साइन टू ओमेगा टी और बटे टू रहेगा। तो वही हमने यहाँ पे किया, two sine omega t cos t इधर रखा और टू को यहाँ डिवाइड कर दिया, माइनस साइन तो रहेगा ही, तो minus V max I max sine two omega t आ जाएगा। ये तो पी हो गया। अच्छा, हम एवरेज निकालना चाहें, जैसे हम एवरेज निकालेंगे, मैंने आपको इससे इस बारे में मैंने आपसे बात की थी कि अगर हमारे पास कोई साइन फंक्शन या कॉस फंक्शन है two time of the angular frequency, तो जब भी पूरे साइकिल यानी जीरो से लेकर के टू पाई पर इसको इंटीग्रेट किया जाता है, एवरेज लिया जाता है, एवरेज लिया जाता है, तो ये हमेशा वैल्यू जीरो दे देता है, यानी कि यहाँ पावर जीरो हो जाएगी। अब ये क्या मतलब हुआ, पावर जीरो हो जाएगी? अरे भाई वोल्टेज यहाँ पर फ्लो कर रहा है, वोल्टेज मौजूद है, करंट फ्लो कर रही है, देन पावर कैसे जीरो हो सकती है? पावर जीरो होने का मतलब क्या है? And this is very important thing जो कि हमें इंडक्टिव सर्किट में भी और कैपेसिटिव सर्किट में भी समझना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये दिख रहा है, here the average of the sinusoidal term with a double frequency यानी two omega is always zero over the complete cycle. So in the pure inductor the power absorb is zero. इसीलिए हम कहते हैं कि प्योर इंडक्टर में कोई पावर एब्जॉर्ब नहीं होती। तो अगला सवाल है कि पावर एब्जॉर्ब नहीं होती तो फिर वोल्टेज और करंट करते क्या है वहाँ पर, पावर क्यों नहीं एब्जॉर्ब कर रहे हैं? तो इसकी फिजिक्स हमें समझनी जरूरी है, physics of the power in the inductive circuit. चल देखिए, मैंने आपके साथ एक, एक इससे पहले जो डायग्राम शेयर किया है उसमें मैंने बताया है कि अगर ये वोल्टेज जो है, ये वोल्टेज है, जो पिंक कलर से आप देख रहे हो, this is the voltage line, okay, ये वोल्टेज की लाइन है, ठीक है, ये दिख रहा है। मैंने बताया है आपको इस बारे में कि करंट जो होती है वो इससे पीछे रहती है, तो करंट पीछे से आ रही है और ये रेड कलर की जो लाइन है बच्चों ये करंट की लाइन है, ठीक है, करंट जो है वोल्टेज से पाई बाई टू पीछे चल रही है। अब आप देखो जरा यहाँ पर, जरा से इस बात को देखेंगे हम कि आ, क्या होने वाला है। करंट जो है यहाँ पर जो ये वोल्टेज है, सॉरी वोल्टेज है, ये अपना मैक्सिमम पे है, ये वोल्टेज का मैक्सिमम है और करंट जो है यहाँ पर अभी जीरो है, ठीक है। उसके बाद फिर क्या होता है, धीरे धीरे क्या होता है, वोल्टेज कम होना शुरू होता है, करंट बढ़ना शुरू होती है, ओके। तो इस दौरान क्या होता है, वोल्टेज भी अपनी कुछ वैल्यू है, यहाँ वोल्टेज अभी पॉजिटिव में ही है, करंट पॉजिटिव में ही है, तो आपके पास वी मैक्स आई मैक्स इस तरह से है। तो इन दोनों का जो प्रोडक्ट होता है बच्चों, जो दोनों का प्रोडक्ट होता है वो आपको इस एरिया से शो हो रहा है। ये एरिया है, ये एरिया क्या दिखा रहा है, V max by root two, I max by root two, sine two omega t. अभी एवरेज नहीं लिया है, अभी साइन टू ओमेगा टी है, तो साइन टू ओमेगा टी की वजह से इसका आपको एक, एक हाफ, एक हाफ जैसा दिख रहा है। फ्रिक्वेंसी चूंकि टू हो गई है तो देखो फ्रिक्वेंसी के साथ क्या होता है, अगर फ्रिक्वेंसी कम होती है तो ग्राफ ऐसा बनता है, ऐसे बनता है, फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होती है तो ग्राफ ऐसे बनता है, इस तरह का। तो यहाँ पे देख रहे हो ये जो आपका जो ये रेड कलर का मैंने बनाया है, ये जो है पूरा, इसकी फ्रिक्वेंसी कम हो गई है, तो इसीलिए आपका एक ग्राफ इस, अरे सॉरी इसको ऐसे लिखें, ये एक, ये एक पोर्शन ये है, फिर एक पोर्शन ये है, इस तरह से, फिर इस तरह से पोर्शन है। तो ये इतने जल्दी जल्दी इसलिए हो रहा है क्योंकि इसकी फ्रिक्वेंसी डबल, इसको हम ऐसे भी एक्सटेंड कर सकते हैं इस तरह से।
तो यहाँ पर जो ये पूरा एरिया है ये क्या शो कर रहा है बच्चों, ये शो कर रहा है पावर। इस पर्टिकुलर जब हमारी वोल्टेज की वैल्यू और जो करंट की वैल्यू बढ़ रही है, वोल्टेज की वैल्यू इस पॉजिटिव रीजन में है, तो यहाँ पर वी मैक्स, आई मैक्स और साइन टू ओमेगा टू इससे शो हो रहा है। वहीं अगले बार जब क्या होता है, अगली बार क्या होता है, करंट निगेटिव डायरेक्शन में जाती है और जो वोल्टेज है हमारा वो पॉजिटिव डायरेक्शन में जाता है। तो वोल्टेज पॉजिटिव है और करंट निगेटिव है, तो एक प्लस एक माइनस है, लेकिन यहाँ माइनस साइन है, तो ये वाला जो साइकिल है पावर का वो आपको शो हो रहा है। एक खास बात आप यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ पर आप खास बात ये देख रहे हो कि पावर का, पावर का जितना एरिया यहाँ था उतना ही एरिया पावर का इधर भी है। तो क्या होता है, ये जो पावर में है, ये जो ये अपर का हिस्सा है और जो पावर का ये लोअर हिस्सा है, ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं और इसकी वजह से इस पूरे प्रोसेस के दौरान नेट पावर जो होती है वो जीरो होती है। तो यहाँ पावर है लेकिन जितनी ली जा रही है उतनी दी जा रही है, जितनी पॉजिटिव साइकिल में उतनी निगेटिव साइकिल में है, इसीलिए यहाँ नेट पावर जीरो दिखती है। अब आप कहोगे ठीक है सर, ठीक है, मैं मैथमेटिकली ये कह सकता हूँ क्योंकि ग्राफ एक दूसरे के अपोजिट हैं, इसलिए आप ये दावा कर रहे हैं कि जो पावर है वो एक दूसरे को नलीफाई कर दे रही है। But what is the physics behind this, इसके पीछे की फिजिक्स नहीं हम समझ पा रहे हैं। तो भैया फिजिक्स समझनी है आपको तो जरा सा इस बात को ऐसे देखो, इस बात को ऐसे समझो। जैसे हमारे पास एक बैटरी है, ये हमारे सॉरी बैटरी एसी सिग्नल है, हमारे पास ये कॉइल है, ठीक है, ये कॉइल है। हमने इसके अंदर करंट फ्लो कराई, करंट फ्लो कराई तो इसके चारों तरफ क्या हुई, एक मैग्नेटिक फील्ड डेवलप हुई। तो हमारी जितनी करंट फ्लो होती है वो इसकी मैग्नेटिक एनर्जी में स्टोर हो जाती है। तो इसकी जो भी कुछ हुआ सारा एनर्जी कहाँ स्टोर हुआ, मैग्नेटिक एनर्जी में। फिर अगले साइकिल में जब करंट घटती है तो इंडक्शन की वजह से ये सा ये जो कॉइल है विरोध करता है इस घटने का, और उसके बाद फिर क्या होती है, मैग्नेटिक एनर्जी वापस से करंट में कन्वर्ट हो जाती है। तो पॉजिटिव साइकिल में जो करंट की वैल्यू है वो मैग्नेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है, निगेटिव साइकिल में जो मैग्नेटिक एनर्जी है वो करंट में कन्वर्ट हो जाती है। और इस तरह से हम देते हैं कि मैग्नेटिक एनर्जी का कन्वर्जन होता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, और फिर इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्जन होता है मैग्नेटिक एनर्जी में। तो यहाँ पावर लॉस नहीं हो रही है, एक फॉर्म से एनर्जी का दूसरे फॉर्म में कन्वर्जन, फिर दूसरे फॉर्म से एनर्जी का पहले फॉर्म में कन्वर्जन होता रहता है। इसी चीज़ को देखो मैंने यहाँ पर लिखा भी है। इसे पहला पॉइंट है between the time in phase pi by two to pi, जैसे ये पाई बाई टू से लेकर पाई के बीच में ये जो पूरा है, यहाँ पे क्या होता है, द करंट इंक्रीजेस. बिल्कुल भाई करंट इंक्रीज कर रही है। कैसे दिख रहा है आपको, आप देखो ये करंट जो है इंक्रीज कर रही है, current increases in the circuit and hence the magnetic flux also increase. जो करंट बढ़ती है तो जो कॉइल है उसके अंदर फ्लक्स मैग्नेटिक लाइनें जो है वो बढ़ना शुरू हो जाती है, जो कॉइल है उसमें मैग्नेटिक लाइनें बढ़ना शुरू हो जाती हैं।
In this condition coil draw power from the power supply. तो मैग्नेटिक एनर्जी को डेवलप करने के लिए पावर जो होती है वो पावर सप्लाई से ली जाती है and this buildup the magnetic field, जिसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड बिल्डअप होती है। This is the conversion of the electrical energy into the magnetic energy and the energy stored in the magnetic form कितना होता है, half L I max square, इतना एनर्जी वहाँ स्टोर हो जाती है। उसके बाद फिर देखो पाई से थ्री पाई बाई टू के बीच में क्या होता है, ये पाई से लेकर के थ्री पाई बाई टू इतने बीच में क्या होता है, इतने बीच में क्या होता है, करंट डिक्रीज करना शुरू कर देती है, इंक्रीज करके डिक्रीज, करंट जो है यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे देखो करंट डिक्रीज करना शुरू कर देती है। तो जब करंट डिक्रीज, अ, अ, करना शुरू कर देती है और वोल्टेज भी डिक्रीज करना शुरू कर देता है तो क्या होता है, ऐसी स्थिति में current decrease, so the EMF, देखो यहाँ पे लिखा, so the EMF of the coil, the current decrease और ईएमएफ ऑफ द कॉइल भी डिक्रीज होती है। So to oppose this decrement in the current, तो सेल्फ इंडक्शन की वजह से कॉइल, तो हमें कॉइल का काम क्या है, हमेशा जो भी प्रभाव पड़ा उसका विरोध करना। पहले करंट बढ़ रही थी तो उसका विरोध करने के लिए खुद उसको अपोज कर रही थी कॉइल। अगली बार क्या हुई, बाहरी करंट कम होना शुरू हुई तो उसको, उसको बढ़, उसको, उसका घटना रोकने के लिए उसकी करंट फिर से सपोर्ट करना शुरू कर देती है। तो यहाँ पे क्या करता है, तो कॉइल होता है, this opposes this decrement in the current and the coil act as a generator of the electrical energy. तो क्या करता है, मैग्नेटिक एनर्जी कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, और अब कॉइल एक जनरेटर की तरह से काम करता है and start to, uh, convert the stored magnetic energy into the electrical energy, hence the power drawn by the coil is negative. तो अब वो क्या कर रहा है, अब वो कॉइल जो है वो अपनी एनर्जी को दे रहा है सिस्टम को, तो सप्लाई को वो एनर्जी दे रहा है। तो पहले पॉजिटिव साइकिल की करंट की पॉजिटिव साइकिल में क्या हो रहा था, मैग्नेटिक एनर्जी डेवलप हो रही थी, तो सप्लाई की पावर को, को खींच करके मैग्नेटिक एनर्जी डेवलप की जा रही थी। उसके बाद फिर जब करंट डिक्रीज होना शुरू हो जाती है और ईएमएफ डिक्रीज होना शुरू हो जाता है तो कॉइल क्या करती है, अपने डिक्रीज इन करंट को अपोज करने के लिए वो अपनी मैग्नेटिक एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है। तो इस प्रकार से हो क्या रहा है, इन जो पॉजिटिव नेगेटिव साइकिल चलती है करंट की, so in this way during the cycle of the input power is continuously exchanged between the field and the inductive circuit and overall power consumption by coil is zero. तो यहाँ तो लेन देन ही चलता रहता है, सब आइडियलिज्म के अंदर कह रहे हैं, आइडियल है सारे, सारे मामला। तो इस दौरान क्या हो रहा है, सारा तो कुछ भाई एक बार हमने पावर ली तो मैग्नेटिक एनर्जी में कन्वर्ट की, फिर हमने मैग्नेटिक एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट की, तो ये प्रोसेस चलता रहता है। और इस तरह से हम देखते हैं कि इंडक्टिव सर्किट अगर रेजिस्टेंस वहाँ जीरो मान रखे हो आप उसका, तो वो किस तरह से एनर्जी को कंज्यूम नहीं कर रहे हैं, वो पावर को लॉस नहीं कर रहे हैं, वो हमेशा एक्सचेंज करते रहते हैं। इसीलिए हम कहते हैं कि इस तरह की जो सर्किट होती है जिसके अंदर ये साइन वाला फंक्शन होता है, इसमें कि हमारे पावर के अंदर साइन आ जाता है, just let me just this this, ये देख रहे हो ना, यहाँ पर पावर के अंदर ये साइन आ गया, साइन का टर्म आ गया। तो साइन के टर्म के आने की वजह से पावर जो होता है वो जीरो हो जाता है, पावर कंजम्पशन जीरो हो जाता है, क्योंकि वहाँ पर ये लेन देन चलना शुरू हो जाता है। तो इस तरह से हम कहते हैं हमारा जो इंडक्टिव सर्किट है वो उसके लिए एवरेज पावर जीरो होती है, बिकॉज वो मैग्नेटिक एनर्जी से इलेक्ट्रिकल एनर्जी और इलेक्ट्रिकल एनर्जी से मैग्नेटिक एनर्जी में जो कन्वर्जन होता है उसी को सपोर्ट करता रहता है, उसी को फैसिलिटेट करता रहता है। तो this is all about the inductive circuit. Next class में हम लोग कैपेसिटिव सर्किट के बारे में आपसे बात करेंगे।